आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए रिम्स की सस्ती रोटी लाइफ लाइन बन गई है इस केंदर में काम करने वाली 5 महिलाएं रोजाना 500 लोगों को पेट भर रही है यहां मातर 10 रुपे में रोटी सबजी मिलती है अंतरास्टिय महिला दिवस पर हम ये जानेंगे कि उन 5 महिलाओं का हाल क्या है जो लगातार काम कर रही है देखें इस रिपोर्ट में महिला दिवस पर कुछ ऐसी महिलाओं के कहानी से आपको रूबहरू कर आने जा रहे हैं जिनोंने अपनी नारी शक्ती का परिचे दिया है पांच महिलाओं के कंधे पर हर रोज 500 से 600 लोगों के पेट भरने की जिम्मवारी होती है या महिलाओं बिना ठकेट, ठंड, कर्मी और बरसात की परवाह किये बगएर अपनी सेवा दे रही है सेवा इसलिए भी क्योंकि मातर 10 रुपए में लोगों को 6 रोटी, सबजी और अचार मिलता है तो वहीं इतनी ही पैसे में मौंग यूग तक खिचडी जो मरीजों के लिए बेहत लापकारी है भी मिल ही जाता है आते हैं साथ बजे और जो यहां का काम है वो नौ बजते बश्ते हम लोग प्रतियारी कर जाते हैं नौ बजते दुकान भी लगा जाते हैं इसके बाद है हाँ जो हम लोग करते हैं समालतेे हैं उसके बाद फिरी लोगचुटी हो जाता जुपजय फिर हम लोग घ। रहते हैं लावक तक कर French augy तक हम लोग रुपते हैं लुपते रात हैं फूलिटा से आते रिम्स में अनपुर्णा भोजन सेवा चरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा पिछले 11 सालों से मरीजों को भोजन मुहया कराय जा रहा है सुबह 9 बजे से खुलने वाला यकिंद्र रात के 8 बजे तक चलता है जहां स्पताल के करीब 600 मरीज और उनके परिजट भोजन के लिए पहुचते हैं यकिंद्र लोगों की भूख मिटाने वाला एक बड़ा किंद्र है क्योंकि 10 रुपे में उन्हीं एक वक्त का खाना असानी से मिल जाता है यहां करीब 60 किलो आटे का रोटी हर रोज बनता है यहां से गौश सेवा के लिए 650 रोटी हर रोज गौशाला भी भेजा जाता है सुबज 6 बजे से शाम 6 बजे यानि कुल 12 घंटे लोगों के पेट भरने के लिए सब ही मेहनत करती है जिसके बाद घर का काम काज भी निबटाना पड़ता है परिवार और बच्चों के वेगभाल भी करने पड़ती है राजी से निउस लवन भारत के लिए सहीयोगी दीपक के साथ सत्यवरत तिरन के लिए लाइक अंड शेयर वीडियोज सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन निउस लवन भारत सच है तो दिखेगा